अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ मार्च से लेकर टेंथ मार्च तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टैरो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द व्हील. द व्हील का कार्ड टैरो में ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो चेंजेस की बात करता है और साथ ही साथ देखिए मूवमेंट शिफ्ट को भी रिप्रेजेंट करता है। और अगर आप डीपर लेवल के ये इसी चीज़ को समझें, जब भी भी मूवमेंट आती है, शिफ्ट आता है, तो चेंजेस तो आते ही आते हैं। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली किसी न किसी लेवल पे किसी न किसी तरीके से आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और व्हील देखिए पहिया होता है, पहिया नॉर्मली you know vehicles में होता है और व्हीकल्स कहीं ट्रैवल को रिप्रेजेंट करते हैं। तो कहीं इस वीक हो सकता है या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल करना चाह रहे हैं। और अदरवाइज अगर हम देखें तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का एक शिफ्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ सकता है। अब देखिए ये शिफ्ट, ये मूवमेंट सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है चेंज ऑफ प्लेस है, चेंज ऑफ रेजिडेंस है, और मैंने आपको अभी कहा भी कि ट्रैवल ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है। एंड कुछ के लिए हो सकता है change of job, change of team, change of project, क्योंकि ये कार्ड आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है। और देखिए यहाँ पे कुछ के लिए चेंजेस हो सकते हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि इसी से रिलेटेड एक सोच आपके मन में रह रही है। और देखिए व्हील का कार्ड कहीं अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ के मिलने की भी बात करता है, लेकिन जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हवा के झोंके की तरह आएंगी और चली जाएंगी। अगर आपने थोड़ा सा भी ज़्यादा समय लगाया सोचने में, चीज़ों को समझने में, तो आप इनको मिस कर सकते हैं। तो थोड़ा अलर्ट, थोड़ा सा कॉशियस भी इस वीक आप रहें। जैसे ही कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आती है और आपको लगता है कि ये अच्छी है वाकई में, तो आप ज़रूर उसको तुरंत अवेल करें, बहुत ज़्यादा टाइम ना लगाएं। ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए wheel is a very very positive card, तो पॉजिटिव ही आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ कप्स का कार्ड है।
तो कहीं देखिए दोनों ही कार्ड्स मूवमेंट की बात करते हैं और देखिए जब भी भी मूवमेंट होती है तो एक जगह को छोड़कर या एक चीज़ को छोड़कर हम आगे बढ़ते हैं। तो ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, एक मूवमेंट आती हुई दिख रही है, चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं। स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट को देखें तो इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं, जो फिगर हैं वो किसी जगह को छोड़कर आगे बढ़ रही हैं और उनके पास उनका बैग भी है। तो यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी, या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, अदरवाइज़ किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं और कहीं लाइफ में you know एक बड़े चेंजेस आप लाना चाह रहे हैं। हो सकता है इन द प्रोसेस आप बहुत ज़्यादा ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं, इमोशनली लो फील कर रहे हैं। और देखिए फिर से कहूँगी, ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए जो भी चीज़ है जिसको छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं वो डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए जगह हो सकती है, मैंने बहुत बड़ी मेंशन किया है अभी, एंड कुछ के लिए कोई कनेक्शन हो सकता है, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कोई आदत हो सकती है, कोई बिहेवियर हो सकता है, कोई किसी की कही हुई बात हो सकती है। जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। और देखिए ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है, तो ये एनर्जी इसी वीक के लिए एप्लीकेबल है। यानी कि किसी भी कनेक्शन रिलेशनशिप को अगर आप छोड़ रहे हैं तो परमानेंटली आप नहीं छोड़ते हुए दिख रहे हैं, सिर्फ इस वीक के लिए। कभी-कभी क्या होता है, हम you know intentionally एक डिस्टेंस करना चाहते हैं, हम अपने साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। कभी-कभी हम ट्रैवल कर रहे होते हैं तो खुद ब खुद सिचुएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से वो डिस्टेंस आ जाता है। तो देखिए यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई उनको, उनके हिसाब से मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है। सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस होंगी, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस होंगे, लेकिन यस किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, in the process emotionally low feel कर सकते हैं और बड़े चेंजेस आप अपने पर्सनल फ्रंट के किसी भी लाइफ के एरिया में लाना चाह रहे हैं या फिर ला रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए अर्थ गार्डियन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है स्टे रूटेड एंड ग्राउंडेड। तो देखिए जब भी, भी हमारी लाइफ में चेंजेस आते हैं, चीज़ें कहीं उथल-पुथल होती हैं, शिफ्ट होती हैं और कभी-कभी जब पॉजिटिव चेंजेस होते हैं तो हम बहुत एंथुजियास्टिक हो जाते हैं, बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं। इन द प्रोसेस हम कहीं you know off the ground हो जाते हैं, हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक नहीं हो पाते हैं या फिर लॉजिकली चीज़ों को नहीं डील कर पाते हैं। मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि आप बहुत प्रैक्टिकल हो जाएं, बहुत लॉजिकल हो जाएं, लेकिन हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें और अगर आपको लगे कि आप थोड़ा सा भी ऑफ द ग्राउंड हो रहे हैं तो अपनी ग्राउंडिंग ज़रूर करें। और इसके लिए सिंपली आपने मदर अर्थ से कनेक्ट करना है। कोई भी फिजिकल एक्टिविटी आप कर सकते हैं, आपके पास टाइम नहीं है, आप अपने घर में नंगे पैर चल सकते हैं या फिर आप सिंपली अगर गार्डन में वॉक करते हैं तो भी कहीं आप मदर अर्थ के साथ कनेक्ट करते हैं और ये बहुत अच्छे से आपकी ग्राउंडिंग करती है। तो इस चीज़ को आप ज़रूर करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मून का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़ा सा पॉज या तो ले रहे हैं या फिर लेना चाह रहे हैं। अब देखिए इस पॉज लेने के सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से देखें तो हो सकता है कि आप future course of action decide करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ Taurus के लिए ये भी हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़ा सा एक एनालिसिस करना चाहते हैं, आप थोड़ा सा चीज़ों को और समझना चाहते हैं। अब तक आपने क्या पाया, क्या आपने करा जिससे कि आपको प्रॉफिट गेन हुआ, क्या किया जिससे कि नुकसान हुआ, और इसी के बेसिस पे कहीं आप कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस लेना चाह रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन आप प्लान करना चाह रहे हैं। तो बहुत कोई एक्टिविटी इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं हो रही है, या फिर आप एक्टिवली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व होते हुए, पार्टिसिपेट करते हुए नहीं दिख रहे हैं। एक प्लानिंग, एक सोच इस वीक किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही पेंटिकल्स के कार्ड हैं। ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो ये पूरा ही वीक, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो चाहे पर्सनल फ्रंट हो, आप बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें आप लोगों के लिए अहम रह सकती हैं। और देखिए दूसरी चीज़ जो आप लोगों के लिए बहुत अहम रहेगी वो है सेफ्टी, सिक्योरिटी। यानी कि इस वीक आप इम्पल्सिव ओवरऑल ही नहीं होना चाह रहे हैं और ख़ासकर पर्सनल फ्रंट में तो बिल्कुल भी आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं। देखिए कहीं नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी पॉज ही लेने की बात करता है, तो दोनों ही फ्रंट्स के लिए सिमिलर सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और फिर से देखिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स के हिसाब से आपके पर्सनल फ्रंट को देखें तो कहीं you know आगे बढ़ने से पहले एक स्ट्रैटेजी, एक प्लानिंग आप बनाना चाह रहे हैं या फिर बना रहे हैं, जब तक कि आप सेफ नहीं फील कर रहे हैं। Safe is not the right word actually, जब तक आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हैं, आप किसी भी चीज़ को लेकर एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेना चाह रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा एक सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। तो फिर से कहूँगी कहीं सिमिलर सी एनर्जी रहती हुई दिख रही है। और कहीं देखिए प्रोफेशनल फ्रंट का कार्ड बहुत न्यूट्रल एनर्जीज की बात करता है, तो ना तो बहुत ग्रेट प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, ना ही कुछ भी खराब हो रहा है। पर्सनल फ्रंट के लिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ या फिर अच्छी चीज़ें रह सकती हैं, लेकिन आप बहुत ज़्यादा ही चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं। और जब भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं, हम कहीं बहुत वक्त लगा देते हैं डिसीजन लेने में, एक्शन इनिशिएटिव्स लेने में, और फिर हम अपॉर्चुनिटीज़ को मिस करते हैं। उस टाइम नहीं रियलाइज़ होता, लेकिन बाद में परेशान होते हैं। तो पर्सनल फ्रंट के लिए स्पेसिफिकली आप लोगों के लिए गाइडेंस होगी कि आप चीज़ों को अच्छे से समझें, लेकिन इतना भी वक्त ना लगा दें कि कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी अगर आए आप उसको मिस करें और बाद में रिग्रेट करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ब्रोकन एरो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है embrace the energy of peace. देखिए, हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर आप थोड़े से मायूस हो रहे हैं, थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, और यहाँ पे देखिए आपके लिए बहुत क्लियर कट मैसेज है कि आपने पीस मेंटेन करने पे ज़्यादा फोकस करना है। और देखिए कितनी बारी होता है कि हमारा किसी से आर्ग्यूमेंट हो गया, हम इतना उस टाइम पे अपने आप को राइट प्रूफ करने पे फोकस कर रहे होते हैं कि इन द प्रोसेस हम अपना पीस ऑफ माइंड खोते हैं। हम शायद कितनी बारी आर्ग्यूमेंट तो जीत जाते हैं लेकिन सुकून को खो देते हैं। तो यहाँ पे आपके लिए मैसेज बहुत क्लियर कट यही है कि जो भी हो आपका फोकस आर्ग्यूमेंट जीतना, और argument is only and only an example आपको समझाने के लिए कि किस तरीके से हम पीस मेंटेन करने पे नहीं फोकस करते हैं। तो जो भी सिचुएशन हो, जो भी सर्कमस्टांसेस हो, आपने पीस मेंटेन करने पे ज़्यादा फोकस करना है, इसको ज़्यादा अहमियत देनी है, इसको ज़्यादा प्रायोरिटाइज करना है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ कप्स। और ब्रॉडर लेवल के लिए देखें ये कार्ड रिलेशनशिप्स को रिप्रेजेंट करता है। इनफैक्ट रिलेशनशिप्स में बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज की भी बात करता है, क्योंकि ये कार्ड आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है। तो हो सकता है या तो प्रोफेशनल फ्रंट में किसी इंसान के साथ आपका बॉन्ड बहुत अच्छा हो रहा है, आप बहुत अच्छे से कनेक्ट कर रहे हैं, आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, या फिर ओवरऑल ही जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपकी बॉन्डिंग अच्छी हो रही है, या फिर आप करना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग ज़्यादा रह सकती है। अब कितनी बारी होता है हम ज़्यादा मीटिंग्स अटेंड कर रहे हैं और मीटिंग्स अगर हमारी रेस्टोरेंट्स में हो रही हैं तो हम खाते पीते you know मीटिंग कर रहे हैं, तो ये एक सिनेरियो काफ़ी सारे लोगों के लिए रह सकता है, क्योंकि देखिए ये लव, इमोशंस और फीलिंग्स को रिप्रेजेंट करता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने वर्क फ्रंट में किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, किसी के लिए लव, प्यार, मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, या फिर कोई इंसान है जो आपके लिए ऐसी ही फीलिंग्स रख रहे हैं। और देखिए यहाँ पर मेल और फीमेल की मैं बात नहीं कर रही हूँ, कभी-कभी हम सेम सेक्स के इंसान के साथ भी बहुत अच्छे से कनेक्ट करते हैं, हमारी बहुत अच्छी फ्रेंडशिप हो जाती है, बहुत अच्छी हमारी कॉन्वर्सेशंस होती हैं, बातचीत होती है। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज किसी के साथ भी इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती हैं। और फिर से कहूँगी ओवरऑल के लिए बहुत एक लविंग, केयरिंग, कोऑपरेटिव, सपोर्टिव सी एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। साथ ही साथ एक ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी किसी भी लेवल पे रह सकता है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। हम सब जानते हैं मून जब अंधेरा होता है, रात होती है, तब दिखता है और रात को कहीं देखिए हम क्लियरली चीज़ों को देख नहीं पाते हैं। अगर हम अनजान जगह पे रात को हैं, लाइट भी नहीं है, आप थोड़ा सा सोच के देखें तो हमें डर लगता है, हमें बहुत एक फियर होता है और मून कहीं इन्हीं एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो किसी भी पर्सनल फ्रंट के एरिया को लेकर या फिर ओवरऑल ही एक फियर, इनसिक्योरिटी आप महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि भाई कुछ क्लैरिटी ही नहीं है, समझ ही नहीं आ रहा कि इस सिचुएशन में क्या करें क्या ना करें। तो देखिए ऐसे में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि सबसे पहली चीज़ आप क्लैरिटी लेकर आएँ अपनी इमोशंस में, फीलिंग्स में, आप क्या चाहते हैं, आपका क्या गोल है, आप चीज़ों को प्रायोरिटाइज करें और जो भी थॉट्स फियर वाले हैं जो आपके माइंड में आ रहे हैं आप उनको एनर्जी ना दें, क्योंकि जब एक नेगेटिव थॉट हमारे माइंड में आता है ये नेगेटिविटी मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाती है और फिर इसी नेगेटिविटी में हम गुम होकर रह जाते हैं विदाउट रियलाइजिंग कि ये हमारे ही माइंड की क्रिएशन है। तो थोड़ा सा देखिए अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करके चेक करें, जैसे ही नेगेटिव थॉट आता है उसको रिकॉल, कैंसिल, डिलीट कह के उसको पॉजिटिव थॉट के साथ रिप्लेस करें। और फिर से कहूँगी एक क्लैरिटी ज़रूर लाने की कोशिश करें जिस भी सिचुएशन में आप हैं या फिर जिस भी चीज़ को लेकर एक फियर, इनसिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए एरो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है surround yourself with protective energy. तो देखिए ये ओवरऑल दोनों ही लाइफ के एरियाज़ के लिए है, लेकिन मुझे पर्सनल लाइफ के एरिया के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया मून अंधेरे को रिप्रेजेंट करता है और अंधेरे में डर भी आता है और अंधेरा कहीं नेगेटिव एनर्जी की भी बात करता है। जितने भी इस तरीके के काम होते हैं ना तांत्रिक और नेगेटिव एनर्जी वाले, वो रात को ही होते हैं। अब देखिए आप डरिएगा नहीं कि मैं आपको बोल रही हूँ कि कोई नेगेटिव एनर्जी आपके ऊपर है, please I am not saying that, but yes, क्योंकि you know moon again मैं कहूँगी अंधेरे को रिप्रेजेंट करता है, फियर इनसिक्योरिटीज़ को रिप्रेजेंट करता है, तो ये नेगेटिव थॉट्स हमारी ही तो क्रिएशन होती है। तो negativity most of the times बाहर से नहीं आती है, हमारे ही अंदर से आती है।
और यहाँ पे गाइडेंस का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, तो अपनी एनर्जीज को प्रोटेक्ट करें और अपने माइंड को नेगेटिव थॉट से, नेगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्ट करें। एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द एट्थ हाउस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्ट्रेंथ, और इस कार्ड में I don't know आप कितना देख पा रहे हैं, एक एंजल है और उसके आगे लॉइन बैठा हुआ है। तो लॉइन यहाँ पे चैलेंजेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, फ्रस्ट्रेशन, एंगर, गुस्से को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, लेकिन क्योंकि साथ में एंजल है तो कहीं यही चीज़ें बहुत ही एक कंट्रोल्ड वे में रहती हुई दिख रही हैं। एंड कंट्रोल्ड वे में नॉट जैसे कि आप उसको सप्रेस कर रहे हैं, जैसे कि ये चीज़ें आपको ओवर पावर ही नहीं कर पा रही हैं। तो नटशेल में देखिए इश्यूज, मसले रह सकते हैं, लेकिन आप बहुत ही कंपैशनेटली, बहुत लविंगली चीज़ों को डील कर रहे हैं। थोड़ा सा किसी चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन भी आ सकता है, लेकिन आप इन्हीं चीज़ों को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। एक तो देखिए स्ट्रेंथ आउटवर्ड होती है, जहाँ पे आप किसी चीज़ के लिए फोर्स लगा रहे हैं, स्ट्रेंथ लगा रहे हैं, और एक इनर स्ट्रेंथ होती है जहाँ पर जो भी अंदर इश्यूज होते हैं, जैसे गुस्सा हो गया, फ्रस्ट्रेशन हो गया, इनको आप बहुत ही पॉजिटिवली डील कर पा रहे हैं। तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे देखिए स्ट्रेंथ का कार्ड आपको मैसेज भी दे रहा है कि जितना आप इनर स्ट्रेंथ को मेंटेन करेंगे, जितना आप सब्र के साथ, पेशेंस के साथ चीज़ों को डील करेंगे, उतना ही इस वीक की एनर्जीज को आप बेहतर कर पाएंगे, अपने गोल, अपने मकसद को आप अचीव कर पाएंगे। लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी इंटरनली या फिर आउटवर्डली वीक हो गए तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। तो देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए आपके लिए मुझे यही दिख रहा है कि आप एक इनर स्ट्रेंथ मेंटेन कर पा रहे हैं, लेकिन जो भी कैंसेरियंस ऐसा नहीं कर पा रहे हैं उनके लिए मैसेज है कि जो भी एक्सटर्नल लेवल पे सिचुएशन है, सर्कमस्टांसेस हैं, ये टेम्प्ररी हैं, ये परमानेंट नहीं है, और ये शायद आपकी पेशेंस को टेस्ट कर रहे हैं, आपकी स्ट्रेंथ को टेस्ट कर रहे हैं, और अगर इस टेस्ट में आप पास हो जाते हैं तो फिर आप चीज़ों को बहुत आसान कर लेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ एक नई बिगनिंग की बात करता है, और ये नई beginning enthusiasm, excitement, happiness, joy लाती हुई दिख रही है, साथ ही साथ ग्रोथ और प्रोग्रेस भी लाती हुई दिख रही है।
तो पर्सनल फ्रंट के लिए देखिए Ace of Wands is a very very positive card. ये कार्ड कहता है कि बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। एक नया जोश, एक नई उमंग ओवरऑल या फिर किसी खास चीज़ को लेकर आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी या तो एक नई बिगनिंग हो रही है या फिर एक नई बिगनिंग आप चाह रहे हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये नई बिगनिंग सब कैंसेरियंस के लिए थोड़ी थोड़ी डिफर करेगी। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए लॉर्ड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है टेक चार्ज विद अथॉरिटी। तो देखिए इस वीक आपने फॉलो नहीं करना है किसी को, सबमिसिव नहीं होना है और डर के या फिर थोड़ा सा जैसे बोलते हैं ना घबरा के बैठ नहीं जाना है। और देखिए आपके लिए यहाँ पे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए स्ट्रेंथ का कार्ड भी यही मैसेज दे रहा है कि बहुत स्ट्रांगली आपने चीज़ों को डील करना है। एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड एक अच्छी अपॉर्चुनिटी के मिलने की बात कर रहा है और गाइडेंस का कार्ड कहता है कि बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत एश्योरिटी के साथ चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं वो आपने ज़रूर ज़रूर लेने हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स। और ब्रॉडर लेवल के लिए देखें ये card love, friendships, care, support, help की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। आप हो सकता है कि लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, इंटरैक्ट कर रहे हैं और प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ये चीज़ें ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि ये कार्ड पास्ट की बात करता है। तो कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई कनेक्शन या फिर पास्ट की कोई चीज़ इस वीक आ रही है। अब इस हिसाब से देखें तो हो सकता है कि पास्ट में किसी के साथ आपने काम किया या फिर कोई आपके कुलीग थे, कोवर्कर थे, उनसे आप इस वीक कनेक्ट कर रहे हैं किसी भी तरीके से। कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट किसी ऑर्गेनाइजेशन में आपने काम किया, आपको वहाँ से ऑफर आ रही है। अब देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। ब्रॉडर लेवल के लिए पास्ट से कोई चीज़ या तो इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रही है या फिर पास्ट की किसी चीज़ पे आप फोकस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर भी रीज़न सब लिए उसके लिए डिफर करेगा। ओवरऑल के लिए कहीं बहुत ही harmonious, loving, caring, supportive, cooperative से एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। अगर आपको हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है आपको मिलती हुई दिख रही है, और अगर किसी कोवर्कर, किसी कुलीग को हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है तो वो आप देते हुए दिख रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ये कार्ड कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों की बात करता है, तो ब्रॉडर लेवल के लिए इन्हीं चीज़ों पे फोकस है। और कुछ या फिर काफ़ी सारे लियोज के लिए हो सकता है कि पीछे आपने किसी भी चीज़ को लेकर बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, आपको एक पॉजिटिव आउटकम भी मिला और इस वीक कहीं उसको आप इंजॉय करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई बड़ी परचेज या फिर अदरवाइज़ कोई खर्चा भी बहुत टाइम से आप करना चाह रहे थे पॉजिटिव चीज़ों के लिए या फिर इन अ कंस्ट्रक्टिव वे वो आप करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि कोई चीज़ आप खरीद रहे हैं और ये सबके लिए डिफर करेगी, लेकिन लाइफस्टाइल या फिर घर और फैमिली के लिए ज़्यादा ये खर्चा या फिर ये एक परचेज़ आपकी रहती हुई दिख रही है। ओवरऑल के लिए देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं, तो इस हिसाब से देखें ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डायरेक्शन गार्जियन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है चूज़ योर पाथ। तो देखिए जो भी हम करना चाहते हैं उसी के लिए बहुत सारे हमारे पास रास्ते होते हैं, पाथ होते हैं, ऑप्शंस होते हैं और जब तक हम वो ऑप्शन, वो पाथ नहीं चूज़ करते हैं तब तक हम राइट डिसीजंस भी नहीं ले पाते हैं और सही तरीके से अपने गोल, अपने मकसद को परस्यू भी नहीं कर पाते हैं। तो देखिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा सबसे पहले आप क्या चाहते हैं, आपका क्या गोल है, उसको लेकर एक क्लैरिटी रखना और उसको अचीव करने के लिए आपको क्या पाथ लेना चाहिए, क्या डायरेक्शन लेनी चाहिए। तो इन चीज़ों के बारे में अगर आप सोचेंगे तो अपने गोल मकसद को अचीव कर पाएंगे, बेटर फील करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, या फिर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत कोई ख़ास एक्टिविटीज़ नहीं हो रही हैं जिसकी वजह से आप इन्वॉल्व हो ही नहीं पा रहे हैं या फिर कर ही नहीं पा रहे हैं। कुछ वर्गोस के लिए भी हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और इस वीक आप थोड़ा सा रेस्ट लेना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा एंथुजियास्टिक, एक्साइटेड अपने गोल मकसद के लिए नहीं रह रहे हैं, कहीं मोटिवेशन लैक कर रही है या मिसिंग रह रही है। तो देखिए अगर आपको लगे कि मोटिवेशन लैक कर रही है तो ज़रूर कुछ ना कुछ करें जिससे कि एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट आप महसूस करें अपने गोल, अपने मकसद के लिए, क्योंकि मुझे लगता है कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है अपने मकसद को अचीव करने के लिए। लेकिन अदरवाइज़ you know जैसे कि मैंने अभी आपको एक सिनेरियो बताया, आपने पीछे बहुत एफर्ट किया इसलिए आप रेस्ट लेना चाह रहे हैं किसी भी रीज़न की वजह से, तो ज़रूर आप आराम करें, रेस्ट लें, क्योंकि देखिए बीच बीच में थोड़ा सा रेस्ट लेना, अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट करना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पूरी तरीके से चार्ज अप होके बहुत एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट के साथ फिर से अपने गोल, अपने मकसद को परस्यू करने के लिए। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है कि जो भी आप चाह रहे हैं अपने पर्सनल फ्रंट में, उसके लिए बहुत डिवोटेड, बहुत डेडिकेटेड तरीके से आप एफर्ट कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। इनफैक्ट आपका पूरा का पूरा अटेंशन अपने वर्क, अपनी मेहनत, अपनी एफर्ट पे रहता हुआ दिख रहा है। इन द प्रोसेस आप काफ़ी प्रैक्टिकल, काफ़ी रियलिस्टिक होते हुए दिख रहे हैं। कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक चीज़ें आपके लिए अहम और इम्पॉर्टेंट रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई स्किल आप लर्न कर रहे हैं, कोई नॉलेज आप गेन कर रहे हैं। और ओवरऑल के लिए मैंने आपको बताया एफर्ट, मेहनत बहुत डेडिकेटेडली, डिवोटेडली आप करते हुए दिख रहे हैं। और जब भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं, जो भी हम चाहते हैं 90% हम उसको पा ही लेते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए प्रोटेक्शन गार्जियन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ड्रॉप योर शील्ड। तो किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपने एक वॉल बनाई हुई है या फिर आप बड़े कॉशियस हो रहे हैं, बड़े कॉन्शियस हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा you know आपका माइंड हो रहा है कि आप अपने आप को प्रोटेक्ट करें और इसकी वजह से आप हंड्रेड परसेंट चीज़ों को नहीं परस्यू कर पा रहे हैं या फिर एक होता है ना खुल के एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं, तो यहाँ पे प्रोटेक्शन गार्जियन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है अपनी शील्ड्स को आप ड्रॉप कर दें क्योंकि एंजल्स आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। बस देखिए, हमें ना एंजल्स के साथ कनेक्ट करने की ज़रूरत होती है। एंजल्स हमेशा हमारे आसपास होते हैं, they are willing to help, they are willing to protect us, लेकिन हम अपने ही नेगेटिव माइंडसेट में इतने ज़्यादा खोए हुए होते हैं कि हम उनके साथ कनेक्ट ही नहीं बना पाते हैं। तो थोड़ा सा भी जब एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में हम आते हैं, हम you know एक सिर्फ इंटेंट या फिर थॉट रखते हैं कि भाई एंजल्स हमारे साथ हैं, तो वो बहुत ईगरली हमें प्रोटेक्ट करते हैं और बहुत ईगरली हमारी हेल्प करते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of indigo blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि भाई इमोशनल नहीं होना, सेंटिमेंटल नहीं होना। इमोशनल होके ना बहुत गड़बड़ होती है, बहुत परेशान होते हैं और बहुत क्लैरिटी के साथ आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। इन द प्रोसेस आपका कम्युनिकेशन भी काफ़ी क्लियर, काफ़ी ब्लंट, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड रहता हुआ दिख रहा है। ओवरऑल देखिए ये कार्ड पावर पोजीशन अथॉरिटी की बात करता है। किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से पावर पोजीशन अथॉरिटी या तो आपको मिल रही है या फिर आप चाह रहे हैं, या फिर किसी अथॉरिटेटिव फिगर के साथ इस वीक हो सकता है कि अगेन आप कनेक्ट कर रहे हैं या फिर कनेक्ट करना चाह रहे हैं। एक डिसिप्लिन के साथ, एक बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से भी आप चीज़ों को इस वीक डील करते हुए दिख रहे हैं। पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए बैलेंस का कार्ड है और देखिए लिटरली इस कार्ड के मीनिंग को देखें तो जो भी आप पर्सनल फ्रंट में कर रहे हैं, आपके मन में रह सकता है कि भाई एक बैलेंस मेंटेन करना है, किसी भी चीज़ के लिए एक एक्सट्रीम एनर्जीज नहीं रखनी है। कितनी बार ये होता है ना, या तो हम किसी चीज़ के लिए ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स ले लेते हैं, ओवर उसमें घुस जाते हैं, ओवर you know उसके लिए ऑब्सेसिव हो जाते हैं और कितनी बारी हम बिल्कुल ही विड्रॉ कर देते हैं। और दोनों ही सिनेरियो में देखिए हम अपने गोल मकसद को नहीं अचीव कर पाते हैं या फिर कर भी लेते हैं तो इन द प्रोसेस बहुत परेशान होते हैं। जब हम एक बैलेंस तरीके से, मॉडरेट तरीके से चीज़ों को डील करते हैं तब एक पीस, सुकून भी हम मेंटेन कर पाते हैं और देर सवेर अपने गोल को भी हम पा ही लेते हैं। देखिए कछुए और खरगोश की कहानी हम सब ने सुनी है और हम सब जानते हैं कि कछुआ you know खरगोश से जीत जाता है, खरगोश जो कि इतनी तेज़ भागता है। तो देखिए फिर से कहूँगी इस वीक कुछ ऐसी ही एनर्जीज हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि कछुए की तरह आप बहुत स्लो स्लो चल रहे हैं, बट येस बहुत तेज स्पीड में, बहुत फास्ट तरीके से आप चीज़ों को नहीं करना चाह रहे हैं। When I से फास्ट मतलब आप एक्सट्रीम नहीं किसी भी चीज़ के लिए हो रहे हैं। इस वीक आपके लिए पीस, सुकून काफ़ी अहम रह रहा है, या फिर जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है एक पीस, एक सुकून आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है वॉरियर, और ये कार्ड कहता है be fearless and and stand strong. तो देखिए जो भी सिचुएशन हो, जो भी सर्कमस्टांसेस हो, आपने डरना नहीं है, क्योंकि जब हम डर जाते हैं ना तो हम गोल को अचीव कर पाए नहीं कर पाए, इन द प्रोसेस एक स्ट्रेस, एक एंग्जाइटी, एक रेस्टलेसनेस हम अपने लिए लेकर आते हैं जो कि हमारी हेल्थ के लिए, इनफैक्ट मैं कहूँगी किसी भी फॉर्म ऑफ हेल्थ के लिए, मेंटल, इमोशनल, फिजिकल के लिए ठीक नहीं है। तो फिर से देखिए जो भी हो रहा हो एक वॉरियर वाली एनर्जीज में रहें, आप फ्रंट होके चीज़ों को डील करें, आप बिल्कुल भी किसी चीज़ से घबराएं ना। देखिए हिंदी में एक कोटेशन भी है, जो डर गया सो मर गया, तो डरना नहीं है इस वीक।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ी सी एक डिस्ट्रैक्शंस रह सकती हैं या फिर किसी चीज़ को लेकर एक कंफ्यूजन रह सकती है, जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपके मन में चल रही हैं, बहुत सारे ऑप्शंस आपके सामने हैं और आप समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या आपको करना चाहिए, क्या आपको नहीं करना चाहिए। और कुछ स्कॉर्पियोस के लिए भी हो सकता है कि आप एक इमेजिनरी दुनिया में रह रहे हैं, यानी कि अपने गोल, अपने मकसद को लेकर आप विजन क्रिएट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा ख्वाब देख रहे हैं, एक फिर से मैं कहूँगी इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं, लेकिन कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एटीट्यूड मिसिंग है या फिर प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स आप नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं या फिर नहीं लेना चाह रहे हैं। तो जो भी हो, देखिए जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि सबसे पहले आपके लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, आपने उसको प्रायोरिटाइज करना है। क्योंकि देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम कंफ्यूज तभी होते हैं जब बहुत सारी चीज़ों में उलझे हुए होते हैं या फिर बहुत सारी चीज़ें हमारे माइंड में होती हैं और हम समझ नहीं पाते हैं कि हमारे लिए क्या सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे ही हम चीज़ों को प्रायोरिटाइज करते हैं और जो चीज़ हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट होती है हम उस पर पहले फोकस करते हैं, तो कहीं एक क्लैरिटी आती है और फिर हम बेटर भी फील करते हैं। तो दो चीज़ों का ख्याल रखें, एक तो प्रायोरिटाइज करें चीज़ों को, दूसरी बात अगर आप विजन बना रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन साथ ही साथ उसके लिए प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स भी ज़रूर लें। एंड एंड यस, तीसरी बात ये भी है कि आपने जो भी चीज़ें आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं उनको भी अपने रास्ते से, अपने माइंड से ज़रूर हटाना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए अवेकनिंग का कार्ड है। और देखिए अवेकनिंग के लिटरल मीनिंग को देखें तो जैसे होता है ना, कोई सो रहा है उसको उठा दिया तो वो जाग गए, और जब जागते हैं तो आसपास की चीज़ों को लेकर एक अवेयरनेस आती है। तो यहाँ पे देखिए अवेकनिंग के हिसाब से देखें तो किसी चीज़ की रियलाइजेशन हो रही है, किसी चीज़ का एहसास हो रहा है, या फिर किसी चीज़ को लेकर अगर पीछे आंख बंद करी हुई थी तो इस वीक you know उसको आप अपफ्रंट होकर डील कर रहे हैं is not the right thing. मतलब जैसे बोलते हैं ना, नींद से आंख खुली है, जैसे आंख बंद कर रहे थे हम इस चीज़ को समझ ही नहीं पा रहे थे, हम इस चीज़ को देख ही नहीं पा रहे थे, और जैसे ही आँख खुली तो दिखाई दिया, अरे भाई ये चीज़ अच्छी है या फिर ख़राब है, कुछ भी हो सकता है, अच्छा बुरा की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन आपको शायद नहीं दिख रही थी और इस वीक आप देखना चाह रहे हैं या फिर दिख रही है या फिर समझ में आ रही है या फिर रियलाइजेशन हो रहा है। और इन द प्रोसेस या फिर अदरवाइज थोड़ा सा आप स्टक भी महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि ना तो आप आगे बढ़ सकते हैं ना पीछे जा सकते हैं, आपके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए एक अलग परसेप्शन के साथ भी आप चीज़ों को परसीव करना चाह रहे हैं, कहीं अपना नज़रिया भी चीज़ों को देखने का आप बदलना चाह रहे हैं। और देखिए एट टाइम्स ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मेरे साइकोलॉजी के सर कहते थे, और मैं हरदम ही जब भी ये कार्ड आता है तो ज़रूर आप लोगों को कहती हूँ, आप लोग अगर बहुत टाइम से मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो हो सकता है आप मन में सोचें कि मैम आप बहुत बड़ी बारी रिपीट कर चुके हो, बट जो लोग नए व्यूअर्स हैं शायद उन्हें नहीं पता। तो you know my psychology sir used to say कि जब नज़ारा ठीक नहीं लग रहा है तो आप नज़रिया बदल लें, नज़ारा अपने आप ठीक हो जाएगा। तो कभी-कभी ये ज़रूरी भी होता है कि हम थोड़ा सा अपना नज़रिया बदलें, हम थोड़ा सा चीज़ों को देखने का अपना परसेप्शन बदलें। तो ओवरऑल देखिए बहुत ग्रेट ये वीक नहीं जाता हुआ दिख रहा है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कुछ गलत होगा, क्योंकि दोनों ही कार्ड्स नेगेटिव नहीं हैं, लेकिन कहीं बहुत एक पॉजिटिव या फिर ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात भी नहीं करते हैं। पर्सनल फ्रंट में हो सकता है कि आप थोड़े से कॉम्प्रोमाइजेस, थोड़े से एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि थोड़ा सैक्रिफाइस भी आप कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए शैमन का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है ट्रस्ट इन हायर फोर्सेस। तो जिन भी गॉड को आप मानते हैं उन पे कंप्लीट फेथ रखें, उनको कंप्लीट सरेंडर करते हुए ही आप चीज़ों को इस वीक डील करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ वॉन्ड्स। ये कार्ड पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है, enthusiasm, excitement, supportive cooperative energies को भी रिप्रेजेंट करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है।
पॉजिटिव चेंजेस की बात करें तो ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है चेंज ऑफ प्लेस, कुछ के लिए change of job, change of profession, change of team, या फिर किसी भी तरीके के चेंजेस स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहे हैं। और ये चेंजेस कहीं एक पॉजिटिव एनर्जी या फिर पॉजिटिव चीज़ें ही लाते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे जो भी चेंजेस मेरे माइंड में आए मैंने आपको कहा, अगेन कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, यानी कि ये चेंजेस सबके लिए डिफरेंट रहेंगे। एंड ओवरऑल के लिए एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आप महसूस कर रहे हैं, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी या तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रही है या फिर जो भी इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है आपको ऐसे लग रहा है अब वो स्टेबिलिटी, अब वो सिक्योरिटी आपको मिल जाएगी जो आप चाह रहे हैं। तो ऑल इन ऑल ये वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए वाइस काउंसलर का कार्ड है और इस कार्ड के हिसाब से या तो किसी को गाइडेंस काउंसलिंग एडवाइस आप दे रहे हैं या फिर किसी से गाइडेंस काउंसलिंग एडवाइस आप ले रहे हैं। और कहीं देखिए ये कार्ड सीखने सिखाने की भी बात करता है, तो या तो you know किसी को कोई चीज़ आप सिखा रहे हैं या फिर सीख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए सीखना या सिखाने का मतलब ये नहीं है कि आप you know किताबें पढ़ रहे हैं या फिर एकेडमिक से रिलेटेड कोई टीचिंग हो रही है, लर्निंग हो रही है। लाइफ सबसे बड़ी हमारी टीचर है और हर पल हर क्षण हमें सिखा रही होती है। जब हम इस चीज़ को रियलाइज़ करते हैं और जो भी लेसन्स हमें लाइफ दे रही होती है उसको सीखते हैं तो यकीन मानिए हम ज़िंदगी को बहुत आसान करते हैं। तो इस वीक लाइफ से रिलेटेड कुछ लर्निंग्स भी आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं। ये कार्ड कहीं रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ को भी रिप्रेजेंट करता है, तो कुछ सेजिटेरियस के लिए हो सकता है कि किसी भी तरीके की रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में या तो आप इन्वॉल्व हो रहे हैं या पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड्स पॉजिटिव हैं और इनके हिसाब से ये भी काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है और दोनों ही कार्ड्स कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस वीक दोनों ही फ्रंट्स में एक स्टेबिलिटी एक सिक्योरिटी भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ग्रेट टीचर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है लर्न फ्रॉम स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस। तो देखिए पर्सनल फ्रंट का कार्ड और इन जनरल या फिर गाइडेंस का कार्ड कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करता है। और अभी अभी मैंने आपको कहा कि ज़िंदगी ही सबसे बड़ी टीचर है और हमें हर पल सिखा रही होती है और जब हम ये सीख लेते रहते हैं, जो भी हमारे एक्सपीरियंसेस होते हैं, हम अपनी ज़िंदगी को बहुत आसान करते हैं। और यही मैसेज आप लोगों के लिए गाइडेंस का कार्ड भी दे रहा है, learn from spiritual experiences. And astrology से आप लोगों के लिए वर्गो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से बेज एंड ब्राउन कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे।
तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, कहीं आगे बढ़ने की बात करता है और ट्रैवल को भी रिप्रेजेंट करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप या तो इस वीक ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल करना चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे कुछ इश्यूज, कुछ मसले स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहे थे और कहीं उनसे आप आगे बढ़ रहे हैं। तो देखिए एक मूवमेंट, एक शिफ्ट आ रही है और फिर से कहूँगी जो चीज़ें आपको परेशान कर रही थी उनसे आप मूव ऑन करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए एक ट्रांजिटरी फेज भी रह सकता है। होता है ना जब किसी चीज़ को हमने छोड़ा और नई चीज़ को अभी हमने ज्वाइन नहीं किया तो बीच का एक जो फेज़ होता है, बीच का जो एक पीरियड होता है, उस तरीके का एक फेज़ रह रहा है। क्योंकि ये card change of place, change of location को भी रिप्रेजेंट करता है, तो किसी तरीके के चेंजेस भी specifically location, job, team, profession या फिर इसी तरीके की चीज़ों से रिलेटेड भी इस वीक रह सकते हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए एक न्यूट्रल एनर्जीज ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है। बहुत कुछ ग्रेट भी नहीं होने की बात करता है, कुछ खराब भी नहीं होने की बात करता है, इनफैक्ट खराब चीज़ों से किसी लेवल पे आगे बढ़ने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक फिर से कहूँगी स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और देखिए ये कार्ड भी कहीं मूवमेंट शिफ्ट की बात करता है। तो दोनों ही फ्रंट्स में एक चीज़ श्योर है, मूवमेंट रह रही है, कहीं शिफ्ट आ रहा है और बहुत तेज़ी से आप आगे बढ़ रहे हैं। इनफैक्ट देखिए स्पीड तो पर्सनल फ्रंट में ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं फिर से कहूँगी जो चीज़ें बॉदर कर रही थी उनसे आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। तो फिर से देखिए पर्सनल फ्रंट में देखें तो ट्रैवल या तो आप कर रहे हैं या फिर रह रही है या फिर उसी से रिलेटेड प्लानिंग आप कर रहे हैं और बहुत स्पीड, बहुत तेज़ी से अपने गोल, अपने मकसद की तरफ आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। इन द प्रोसेस थोड़े से इम्पल्सिव हो सकते हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर सकते हैं और अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। देखिए इमीडिएट एक्शन लेने में और इम्पल्सिव होने में थोड़ा सा फ़र्क होता है। इमीडिएट एक्शन कितनी बारी हमें लाइफ में लेने पड़ते हैं, लेकिन फिर भी हमें इम्पल्सिव नहीं होना चाहिए। इम्पल्सिव मतलब बिना सोचे समझे चीज़ों को करना।
एंड एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस आती हुई दिख रही है। जो भी you know काम आप कर रहे हैं उसको कंप्लीट करने पे फोकस रहता हुआ दिख रहा है। कहीं अपने गोल, अपने मकसद के बहुत नज़दीक भी आप आते हुए दिख रहे हैं। किसी मैसेज, फ़ोन कॉल, ईमेल का अगर आप वेट कर रहे थे तो वो भी इस वीक आपको मिलता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ड्रम का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ड्रीम एंड जर्नी। तो देखिए ड्रीम कहीं ख्वाबों को रिप्रेजेंट करता है, विजन को रिप्रेजेंट करता है, जर्नी कहीं मूवमेंट को रिप्रेजेंट करता है, कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करता है। तो हो सकता है ब्रॉडर लेवल के लिए अपनी ड्रीम, अपनी विशेस की तरफ आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, क्योंकि देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करते हैं, मूवमेंट की बात करते हैं। और अगर ऐसा आप नहीं कर रहे हैं तो गाइडेंस का कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि जो भी आपके ड्रीम्स हैं उसकी तरफ आप मूव करें, उनके लिए आप एक्शन इनिशिएटिव ज़रूर लें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द स्टार. द स्टार का कार्ड कहीं पॉजिटिविटी की बात करता है, कहीं क्लैरिटी की बात करता है और लिटरली अगर हम देखें तो एक सेलिब्रिटी वाली एनर्जीज की भी बात करता है। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सारे के सारे एक्वेरियस इस वीक सेलिब्रिटी बन जाएंगे, लेकिन देखिए अगर हम सेलिब्रिटीज़ को देखें तो उनको नेम और फेम मिलता है और लोगों से काफ़ी एक इम्पोर्टेंस मिलती है, काफ़ी एक अप्रिसिएशन मिलता है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए एक सेलिब्रिटी वाली एनर्जीज इस वीक आपकी रह सकती हैं, यानी कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, हो सकता है कि वो आपको इस वीक काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट फील करवाएं और कहीं you know काफ़ी अप्रिसिएशन, रिकग्निशन आपको आपके आसपास के लोगों से मिले। और दूसरी बात देखिए, पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप परेशान हो रहे थे, आपको नहीं समझ में आ रहा था कि आप क्या डायरेक्शन लें, तो इस वीक आपको एक क्लैरिटी भी मिलती हुई दिख रही है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपने उम्मीद खोई या नहीं भी खोई, इस वीक बहुत एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं चीज़ों को लेकर, अपने गोल मकसद को लेकर काफ़ी होपफुल भी, भी रहते हुए दिख रहे हैं। तो ओवरऑल के लिए ये वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट के लिए काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड थोड़ा सा you know छोटे मोटे मसले, छोटे मोटे प्रॉब्लम्स के होने की बात करता है। अब देखिए प्रॉब्लम वर्ड सुन के सब लोग बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। अब प्रॉब्लम देखिए किसी भी चीज़ को लेकर रह सकती है, जो हम चाहते हैं वो नहीं होता है, हम परेशान होते हैं तो वो भी एक प्रॉब्लम होती है। तो लिटरली प्रॉब्लम नहीं मैं कह रही हूँ, बट येस you know उतना एक अटेंशन, उतना एक अफेक्शन आपको आपके लव्ड वन से हो सकता है इस वीक ना मिले। हो सकता है आपको ऐसा लगे इस वीक कि आपके लव्ड वन आपको इग्नोर कर रहे हैं, अपनी चीज़ों में, अपनी एक्टिविटीज़ में नहीं इंक्लूड कर रहे हैं। मनी पैसे से रिलेटेड छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मनी पैसे से रिलेटेड जैसे कि मैंने आपको कहा चैलेंजेस रह सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत बड़ी कोई प्रॉब्लम आ गई है, इशू आ गया है। कभी कभी क्या होता है ना, हमें कोई चीज़ खरीदनी होती है और वो थोड़ी सी एक्सपेंसिव होती है, हमारे पास उतने पैसे नहीं होते हैं, तो हम थोड़े से मायूस होते हैं, परेशान होते हैं। कुछ के लिए लिटरली ऐसा रह सकता है और कुछ के लिए जेन्युइनली मनी पैसे से रिलेटेड छोटा मोटा इशू मसला रह सकता है। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखें, ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है और नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। इस वीक अगर आप थोड़ा सा मनी पैसे से रिलेटेड you know cautious रहें, फजूल खर्ची ना करें, सेव करने पे फोकस करें और लव्ड वन से, क्लोज वन से या फिर किसी भी खास इंसान से बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस ना रखें, तो फिर ये वीक आपका ठीक ठाक रहेगा। लेकिन अगर आपने ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखी या फिर कोई चीज़ आप महंगी खरीदना चाह रहे हैं या मनी पैसे से रिलेटेड कोई भी काम आप करना चाह रहे हैं उतने नहीं हो पा रहे हैं और आप बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे फोकस करेंगे तो आप परेशान हो सकते हैं। तो देखिए जो भी सिचुएशन हमारी लाइफ में आती है उसको हम पॉजिटिवली भी डील कर सकते हैं और हम थोड़ा सा उसको लेकर मायूस भी हो सकते हैं। हरदम चॉइस हमारी होती है कि हम उस सिचुएशन को किस तरीके से डील कर रहे हैं और जिस तरीके से डील करते हैं वैसी ही एनर्जी हम क्रिएट करते हैं और उसी तरीके से फिर चीज़ें आगे मूव ऑन करती रहती हैं। तो मैं आपको यही कहूँगी, बहुत बड़े मसले नहीं होते हुए दिख रहे हैं। जो भी मैंने एक दो चीज़ें बताई ये एक तरीके से एग्जाम्पल्स हैं, तो इस तरीके के छोटे मोटे इश्यूज रहेंगे। आप उन पे बहुत ज़्यादा अटेंशन नहीं देंगे, बहुत ज़्यादा you know उन पे फोकस नहीं करेंगे। जो चीज़ें अच्छी हैं आपकी लाइफ में आप उन पे फोकस करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर पाएंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्नेक का कार्ड है और ये कार्ड कहता है शेड ओल्ड स्किन। तो जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, आपको you know grow या प्रोग्रेस करने में हेल्प नहीं कर रही हैं, या फिर जिनकी वजह से आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, उनको जितनी जल्दी आप let go करेंगे उतनी ही जल्दी आप इस वीक की एनर्जीज़ को तो बेहतर करेंगे ही करेंगे, आगे अपनी लाइफ को भी ईजी रखेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे।
तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ट्रांसफॉर्मेशन। और देखिए ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड चेंजेस की बात करता है, एंडिंग बिगनिंग की बात करता है और कुछ ऐसा ही किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये एंडिंग बिगनिंग चेंजेस डिफर करेंगे और ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़े कोई चेंजेस या फिर बहुत बड़ी एंडिंग बिगनिंग्स नहीं रहती हुई दिख रही हैं। इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, यानी कि इक्का दुक्का लोगों के लिए बड़े चेंजेस या फिर बड़ी एंडिंग बिगनिंग्स रह सकती हैं। और देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी। जैसे कि होता है ना कभी-कभी हम एक ही तरीके से चीज़ों को कर रहे होते हैं और हमें हमारा डिज़ायर्ड रिजल्ट नहीं मिल रहा होता है तो हमें लगता है थोड़ा सा हम डिफरेंट तरीके से इस चीज़ को करते हैं, तो इस तरीके के चेंजेस हो सकते हैं। कुछ के लिए थॉट प्रोसेस, बिलीफ सिस्टम में चेंजेस हो सकते हैं। कुछ के लिए देखिए change of place, change of team, change of project, again इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड चेंजेस रह सकते हैं। और देखिए जब चेंज ऑफ प्लेस हुआ तो उस चीज़ उस जगह की एंडिंग और नई जगह की एक बिगनिंग हुई, तो कहीं चेंजेस खुद में ही एंडिंग बिगनिंग को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसी तरीके की एनर्जीज ब्रॉडर लेवल के लिए आप लोगों के लिए आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही हैं। और इस कार्ड के हिसाब से आप लोगों के लिए मैसेज अगर देखें तो जितनी जल्दी जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, आपको ग्रो करने में, प्रोग्रेस करने में नहीं हेल्प कर रही हैं, उनको आप रिलीज़ करेंगे, उनको आप let go करेंगे, उतनी ही जल्दी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को बेहतर करेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड टैरो में विश कम ट्रू का कार्ड है। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सारे पाइसेस की इस वीक पर्सनल फ्रंट में कोई विश, कोई डिज़ायर पूरी हो जाएगी। कुछ की हो भी सकती है, कुछ के लिए हो सकता है जो भी इस वीक हो रहा है आप बहुत होपफुल हो रहे हैं, बहुत एक पॉजिटिविटी है, आपको ऐसे लग रहा है कि अब जो आपकी एक विश, वो आपकी डिज़ायर थी वो पूरी हो जाएगी। तो कहीं देखिए इस तरीके की एनर्जीज ब्रॉडर लेवल के लिए पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रह सकती है और कहीं फन, मज़ा, मस्ती भी आप करते हुए दिख रहे हैं। एक सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस, जॉय ओवरऑल के लिए आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। रिलेशनशिप्स पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जिस भी चीज़ को आप बहुत लव करते हैं, आप बहुत पैशनेट हैं, आप बहुत इंजॉय करते हैं, उस चीज़ पे या तो आप फोकस कर रहे हैं या फिर उसी से ही रिलेटेड इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्काई फादर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ट्रस्ट इन द अननोन.
तो हो सकता है इस वीक कुछ ऐसी चीज़ें आपके पर्सनल या प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही हैं जिनको लेकर एक you know जैसे बोलते हैं ना कि फेमिलियरिटी नहीं है, बहुत अननोन है, अनप्रिडिक्टेबल हैं और जब भी भी ऐसी चीज़ें रहती हैं तो एक मन में फियर आ जाता है। और कितनी बारी देखिए खुशी होने के साथ-साथ एक फियर भी आ जाता है, क्योंकि आपका पर्सनल फ्रंट के लिए बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। तो अगर पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड ये अननोन चीज़ें हो रही हैं तो जाहिर सी बात है खुशी है, खुशी के साथ साथ एक फियर है। और पर्सनल फ्रंट में क्योंकि एंडिंग बिगनिंग है तो कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकती है, कुछ के लिए नेगेटिव हो सकती है। तो जो भी सिचुएशन हो, जो भी सिनेरियो हो, अगर आप यूनिवर्स पे कंप्लीट फेथ रखते हुए चीज़ों को डील करेंगे, एक सरेंडर मोड में रहेंगे, तो चीज़ों को आसान करेंगे और लाइफ को भी और बेहतर करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo या फिर जो समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेगा। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे।